हेलो दोस्तों नमस्कार गुरुनिती में आपका श्वागत है आज हम गुरुनिती में आपके लिए लाए हैं आपके सारे चले जाए आज मैं आपके सामने शर्वेश यादा और मेरे साथ हमारी सीयल सी के मोस्ट डायनामिक पर्सनलेटी ललित साथ में आज बच्छों हम लोग जो इनके कोशन सोल करेंगे और जो कोशन सोल करने के सीरीज है वो सब टोपिक वाइज होगी ताकि वन बाइवन आपका जो पूरा आर्टिकल है क्लिर होता जाए और आपको श्रव को अच्छे तरी के सोल करते जाए बिल्कुर तरह सारे स्टार पहले पर आते हैं विच ओफ दा फॉलोविंग नाइड्रोजनेस बेस इस डिराइड फॉम दा प्यूरी एक्चुली यह इस बेसिस के बहुत सारे कोशन आते हैं बहुत कोशन भी बहुत कोशन भी है और काफी सिंपल कोशन भी बिल्कुल स्कॉरिंग है एक बार थोड़ा सा फ्लो चार्ट से इस इंको अपन बताए देते हैं एक खाली पेस को यूज़ करते हैं तो यहां थोड़ा सा नुक्लियो टाइड के अकोडिंग आपन बात करेंगे जो नुक्लियो टाइड होते हैं उनके तीन कंपोनेंट है एक तो होगा आपका फोस्फेट, सुगर एंड बेस तो नुक्लि इस यहां पर होते हैं और यहां तो यहां पर होते हैं पैरिमेडिम हैं अपने पास में तो टयमेडिम निवन फोर दॉटेन जो इस पर नी साइटोसीर थाइमिन नेकिन जो आरनी होता है उसमें थाइमिन के धिकाहँ प्रोंत तो अपर भाता है पांच टैपके हो गए दिने गॉणीन उसमें उसमें इरुटाशन सेटोसीर ये ने पर पूंस ले चलिए जाएशा सथा निवन इस और यूरेसिल जहां केवल आरने में होता है तो यह थोड़ा सा अपने समराइज कर दिया है इसके आपने पर आपने क्योंस पर चलते हैं इनके एक्सपरिमेंट से पहले यह क्लीर नहीं था कि जनेटिक मेटिरियल को नहीं तो इस बात को सबसे पहले यह थो यह थो यह थो यह थो यह थो सिक्वेंस था बड़ा सिम्पल है डाइग्राम यहां पर देनी रखा क्योंस पहले था इंफेक्शन उसके बाद में करवाया था आपका ब्लेंडिंग और फाइनली सेंट्रिफ्यूगेशन तो थर्ड ऑप्शन है मेरिक अलिस में यह था फिर ब्लेंडिंग करवाई थी ताकि उसके पास जो बाहर कोई भी पार्टिकल अगर टेज है वो क्या हो जाए उसके बाद में सेंट्रिफ्यूगेशन के इंतर बच्छों क्या होगा देन्सिटी के बैसिस पर हम लोग जो है टू पार्टिकल्स को सेप्रेट कर देते हैं त तो यहां की तो वह यहां च्छों पर चार्गाफ रूल क्यों से ब्याव सिंपलर एंपोर्टेंटी और से अच्छा एक रूल है सबसे पहला पॉइंट को यहीं कि उसने ब्लीफ़ प्रप्लाई होते हैं उसने सिंपल बोला था डवलिशन डियने ने उतना जितना ग्वानीन उतना सै sind homo a plus G जो है selfish anders प्ष्मोप्पोंभा सी प्लस टी के को सी और टी हैं जो इक्वल होंगे तो इसनी एक क्या हैं प्यरीणस है और यह क्या है tudo प्यरिमेडीन और प्यूरिंज है प्लस जी अपॉन टी प्लस सी का जो रेशो है वह हमेशा बनाता है यह कुछ बात उसने बताई देखते हैं प्यूरीन और पिरिमेडिन बराबर है ठीक है एजी अपॉन टी सी एक होगा यह भी करेक्टर है जी और सी जो है इक्वल होनी इक्वला मांट में यह भी से इसका हम तो सारी जो है चारगाफ की रूल से परसंटेज वाले वी कुछता है कि कितना परसंट एडिनीन 20 परसंट है तो थाइमिन भी ओविसली 20 परसंट होगा तो यह कितने हो जहेंगे 30 एंड 30 जो पैटेंट कुछन है कई वार पूश्ता रहता है क्यों अपन इस तरीके से जाएगे लेकिन यहां पर गौनें कितने होंगे साइटोसिन कितने होंगे उसके लिए यह तो टोटल बेस का नंबर दे तो बता सकते हैं अदरवाइस के बहुत इंपर्टेंट बात पता है इसब ने परसंटेज अलग है लेकिन नंबर जो है वो तभी बता पाओगी जो आ इसबिख नहीं कर सकते हैं कि 5 हैं जूकि लिए यह से बात कर सकते हैं वहां पर नोने साथ बताया था जो डीने एक है उससे और ने का हमेशन के लिए और तो आरे से बहुत इंपर्टेंट बाते वह जो ए प्रोटीन के लिए डेड पर डिदेड करता है वो डिय ने कभी भी डारिकली प्रोटीन ही बना रहा है आर ने divakção के लिए कि अचे से सद्र एक लुकि जो डियने है उससे वापस डियने बगसकता है तिव दियने से आर्ने बगसकता है लेंगे डियने से प्रोटीन का hours and directly कभी भी कभी नहीं होता है तो अच्छा क्योशान है आश्र हो जाएगा आपकर तो हमस्ते हैं और च्योसन को सब्सक्राइबार्यक करना पढ़ेगा इसका फाइब प्राइम है इसका थ्री प्राइम है फाइब प्राइम पे गौनिन होता है और यहां पर यहां प्र भाइब प्रिंद अ कि ऑनके प्रफिशना प्रफ 앞에 यह ऋकशा प्राइम हूं रचलों होती है और आप एसे तर आ ने जो है इसे के त्री प्राइम एंड पर अपर अटे तो यहां पर SI linkage बनेगा और यहां पर बाइंड पुझ जाएगा तो सिंपल आंसर पुझ जाएगा तीज आ रहे है त्रांस्फोर्मेशन एक्सपरिमेंट वाज फस्ट पॉफॉर्म्ड ओन विच लेक्टिरिया त्रांस्फोर्मेशन से भी काफी क्योंस आते रहते हैं रूर्पीट का काफी यह famous experiment है और से बस्टेप्टोकोकस निमोनी का यूस किया था बैसी किल्प्यिंग इसके त्यू टैप्स के लिश्तर होता है एक तो यहां पर होता है और एक इसे कीसी हो सकती है और यह याग भी रखना है इसको नियुमोफोकस भी बोल देते हैं जनरली पर हैं इंच्याटी में लिखा है तो इस टेहन के जुरूर फोकस करना कि आर स्टेहन की बात करें एस टेहन की जैसा शर ने बदाया जो आर स्टेन है वो पैथोजेनिक है और ऑर एक्सपेरिमेंट से जो क्यों आते हैं वो अलग है जो आएंगे आगे उनको भी सुन करेंगे लेकिन जो निमोनिया पोज होगा इस टेडी करेंगे बिल्कुल प्रिखेश अधर डीना टीने अधर कि आप इस अधर नंबर ओफ एडिने इन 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 डालों अब इस आपने में इस आप ने जैसे अपने बताया था बिल्कुल उसी इसने मुझ आई कि जो साइटो सीन है वो तर्डी है तो सर यह तो बता सकते है कि जो गुआनिन हो भी प्रकाण्डी होगे लेकिन इसमें पूच आप जाया कि अधिनीन को अधिनीन केरा होगा अधिनीन कैल्पॉलेट नहीं कर सकते है क्योंगी यहां पर डेटा इंसफीशियंट है यहां पर टोटल बेस को आपको मालूम नहीं है तो आप आप आंसर जोए इस पर जाओगे तो आ इंजेक्ट विद ग्रिफिद परिक्षन में चुहे की बर्त्यू नहीं होगी यदि इसे इंजेक्शन दिया जाए अपने इसको लाइव एस इस्ट्रेंड तो एस जो है उससे तो निमोनिया होता है बिल्कुल जो माउस उसकी डेथ होई जाएगी हीट किल्ड ऐस ट्रेंड है मैं अगर यहां पर हीट किल्ड ऑर स्ट्रेंड कमाईंड विट यहां पर ऐस स्ट्रेंड है तो निमोनिया यहां पर हो जाएगा उसके डेहोगी । इसमें ढोनों सप्क्राइग है जिससे आपने पहलेर इंगा है। और हिट्किल रस्टेन या रस्टेन वो एसस्टेन में तरन्सफर्मेशन नहीं करे पैंड़ीं आप नेक्स्ट! बिल्कुल सेही बत है अपर एक इसे इसे स्टेंट में यहां पर एडियन है तो सामने वाले में डेफिनेटरी चाहेगा थाइमेन अबार कॉंप्लिमेंटरी होती है दूसरी इन ट्रांस्फोर्मिंग प्रिंसिपल वेन स्ट्रेप्टो कोकस निमोनी बैक्ट्रिया और ग्रोन और कल्चर प्लेट इसके दुर्व स्ट्रेंड के बात होगी और स्ट्रेंड वेक्ट्रिया है यहां से आगया रोंग आ गया अभी सर ने बताया भी आपको कि जो म्यूकस लेर होती है पॉलिसे लेर होती है वो एस इस जो है उसमें पाई जाती है और उसी के बदिए से यह एस काफी स्मूथ होता बिल्कुल तो यहां पर आंसर आजाएगा फॉर तो यह फोर जो है गलत है बाकी कि दिनों सर ने समझा भी दिया बिल्कुल क्या है करेक्ट है तो next question पे चलते हैं consider the following statements यह statement वाले कोशन सर्थ बहुत बारत है यह तो डारेक्ट कुछेगा कौन सा गलत है कौन सा सही काफी statement द बिल्कुल क्लियर होगे बिल्कुल तो अपन बात करते हैं एक पहले कत्रों पर विचार करते हैं DNA preferred और RNA for storage of genetic information बहुत अच्छा point है इसने बोले DNA preferred over RNA for storage of genetic information जो DNA storage के लिए बेटर है बिल्कुल RNA से और उसका reason भी आपको पता है DNA जो होता है more stable and less reactive बिल्कुल स्टोरेज की बात देख लेंगे क्या कुछ है DNA is more stable DNA बिल्कुल सिंपल है RNA is more reactive and unstable DNA जो है more reactive and unstable और इसका reason भी आपको पता होना चाहिए due to the presence of second prime OS group बिल्कुल आरने के अंदर से निक्रेटाइड उसके राइबो सुगर उसके second prime पर OS group free है तो आरने मोलेकुल में बहुत सारे क्या है OS group उसकी बाज़े से जो है RNA ज्यादा रियक्ति होगा और structurally भी क्या होगा unstable जबकि जो DNA है उसके पैल्टो सुगर में second carbon पर OS नी होता तो व पर इसे भी कह सकते के साफ फर्स्ट जेनेटिक बेटरियल किस आरने बिल्कुल सबसे पर ने से ही DNA का फॉर्मेशन हो यहां सारे स्टेटमेंट क्या हो गए सब और सबस्क्राइब कर दो और सबस्क्राइब सिंट्रेशिस ओफ एम आरने टेक्स प्लेस इन देखो बिल्कुल एक कॉंसेट बताए जाते हैं कि अगर बात करें आपने नुक्लिक आसे आइधर डीने और आरने तो नुक्लिक आसे जो है पोली नुक्लिटाइड चेन है और उस चेन का फोर्मेशन हमेशा है और हमेशा के यहां पर दो सिक्वेंस आती है एक तो आती है इंडिंग सिक्वेंस तो जो पोलीमरेज एंजाएम है वह पड़ता हमेशा 3 डेस टू 5 डेस है बट उसकी उपर फोर्मेशन हमेशा 5 डेस टू 3 डेस तो डारेक्सिंव ओलो इस क्या होगी 5 प्राइम टू 3 प्राइम तो यहां बिल्कुल यह स्टेटमेंट तो सही है अभी बताया था कि उसके पास सैकिंड प्राइम प्राइम प्री है उसकी बज़े से जो है वो खुद के फोस्पडाइस्ट पॉर्ण को ब्रेक कर सकता तो उसको अपर बोलते हैं ओटो क्लिवेज एक्टिविटी तो यह तो स्टेटम अब है इससकत की अभी है आरं मीं कॉता सिर्फ में और इसके आरेन के उनाचरेशल बिल्कुल पर इसको डिसकेस भी कर चुए यहाँ पर आरेने के करेक्टर बता दी यह नहीं है बागी सारे आरेने की करेक्टर वहीं इंफोर्मेशन भी चलेगी बच्छों के पास करेक्टर फोलोईंक स्टेटमेंट्स निम्नों लिंके प्रतों में विचाहत कीजिए इस टोन और रिच इन बेसिक अदूस लाइसिन और आरजिया विश्टोन जो है उसमें तो होता है इसमें हट होता है ज़ला ओर जो है इसमों जाएगा तो बिलकुल यहां पर statement किया यह correct है यह correct हो बिलकुल दीने इस नेगटिवली चार्ज मोलीकूल तो डीने जो हैं उस पर चार्ज नेगटिव आ होता है बिलकुल इने गंटेन फोस्पेट ग्रुप बिलकुल फोस्पेट तो चाहिए DNA हो चाहिए RNA दोनों के दोनों प्रजेंट होगा बिल्कुल अन एक्वेकलल प्रूफ देट दियने इस जनेटिक मेटरियल केम फ्रॉम्ड एक्सपरिमेंट्स और हर्षे एंड चेस अभी बताया था जो सुषपस्ट प्रमान है दिखाया ना अनुशिक प्दार्थ DNA हो जागा तो इस पर्मान किसमें दिया था हैसे हो चेस ने तो ये स्टेट्मेंट भी क्या हो गया कुछा क्या है तो जो ऑप्शन से उसकी बात की है तो ओल आर और अंसर हो जाएगा थार्ड बिल्कुल इस नेक्स्ट इटिफाइड गिवन स्टेक्चर्स फोर्मुला एंड सलेक्ट प्रेक्ट ओप्शन दिये के सर्चतार मुसुत्र को पैचाने है से विदूर्पाँ जैन कीजिए बिल्कुल दो स्टेक्चर सामने दिये उन्हों आपको पैचानना है और यह भी आपके इसमें पूश्यक्ट मत्समें हूं फोली सब्सक्राइट बेसे एक तुष्बूर्ण Rub पोती हैं और यहां पर होती को स्टेक्चर्ण पिरेटन की अकोडिंग बात करें तो भीला जैसे सार ने बताया कि यूरीन है और दूसरा हो जाए यहादब का पारिमेडिंग तो अपशन के अकोडिंग कुछा यह है कि करेक्ट ऑप्शन को क्या करना है तो यह दोनों को ने यूरीन कथा पारिमेडिंग अब तो इस पर इस पर फोकस करना पड़ेगा कि इसके बेस है यह फोस्पेड है और यह फोस्पेड हो गया पक्का किसका इसका इसको मार किया कि एक यहां मार कर रहें एक मतलब हो गया sugar और बेस के बीच में बॉंड तो रिक्राइज करना है वेरी सिंपल बॉंड कों सा होगा यहां पर एंगलाइकोसाइडिक और वैसे इंपोर्टेंट एक्रोड बता भी दाता है यह यहां पर जो बॉंड होता है होता है फोस्फो एस्टर और जो निक्लोड आप Emery उस्ट्रेंदर अपसमे निक्लाइड के जने होता है scientist which statement is true Ideine has four nitrogen atoms in ring cytosine has three nitrogen atoms in ring gu Lucian has five nitrogen atoms in ring पुछ है कि नैडोजन पुछ है कार्बन और ठीक आप बता दोगे जैसा किल स्यरोग पर अपरी जैए अगर दिद्ले कार्वा जाएगा पर लुगों कि बात कर लेए तो था चाल namely आनके बताई हो याप की क्योद्वी स्कॉल्दम प्यूरिंग Л enfo पोटल जो एटम से वो 9 है देखो इसकी numbering भी important है numbering अपन करते हैं यहां से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9 तो प्लिपल क्लियर है आपके सामने देखो यहां पर nitrogen कितने है तुमारे सामने है एक, दो, तीन और 4 nitrogen है और वो भी कौन से number पे है 1, 3, 7 and 9 नमबर पे आपको nitrogen मेलेगा और जो pyrimidine ring होती है तो यह एक ring जो है इसको आप separate कर दो pyrimidine ring हो जाएगी carbon, nitrogen, carbon, nitrogen, carbon, carbon यह pyrimidine ring होगी इसमें 2 nitrogen present है अब जैसा पुछ से उसके calling आप सर बचाते देगा which statement is true, adenine has 4 nitrogen atom यह adenine की बात करें तो adenine होगी तो pyrimidine होगी एक आप लीकों होगी जोगी किया है तो साइट्रों क्या है यहां इस निट्रीन होगी जोगी आप्ने काफी कोशन से स्यूह कि कर सकते हो, इस लिए यह आ पर डिाग्रन प्रामा है ताकि ऐसले कोशन आप से गलक नहीं और इसको इसको बताते है इसको बता है है 1 2 345 और 6 इसकी नमरिंग में इस तरह से नहां से शुरू होती है इसकी वह और ऐसे और इंट्ट ओर वह एक नाइक्स कुछल पर जलते हैं इसमें जो एडियोटाइड है विसके बाद में यहां पे है लेम्डा फेज को भी सिदा मैच ही कर दो अपने आप कर लेंगे लेंगे लेम्डा फेज यहां पे किसे हो जाएगा इसलिए अपने यहां पर बेस लिखा है ने कि बेस लिखा है बिल्गुट और वुमन का जो जिनोम है इसमें अपड़े होगे जिनोम की बाद कर रहा है अगर फुट इसी प्रमोजम की बाद करता तो मल्टिप्टाइब ही अपने टू कर देंगे 6.6 जो एंसेरी में डेटा भ वह दिए अन्दर भी डियास डियन है और यह जो यह वाला जो फेज है फाइल बन सेवनिटी पॉर इसमें सिंगल स्टेंड डियन यह एंस डियन और अपने अंदर होता ही है डबल स्टेंड डियन तो यहां पर भी के बार ओक्विशन पुछ लेता कुसमें स्टेंड एक इस इस्टर लिंकेज तो फॉर्म एक डायनिकलियोटाइड बिल्कुल से बात है विद दो निकलियोटाइड के विए जो बॉर्डगोंस है फोस्पोर इस्टर और वह दोनों पैसोबर के त्री कार्बन है यह इंपोरेट है बिल्कुल जाए सबने बताया कि जो डारेक्शन उस बिल्कुल यहां पी उन्होंने डारेक्शन की बात कर लिए फोड़ा सा इस्टेट्मेंट लिखा है जो प्यूरीन है वह जब भी सूगर के साथ एंगलाइकोसाइड बनाएगा तो वहां पर डारेक्शन होगी जो आपका सूगर है उसका तो फ्स्ट्राइं कार्वन हो गया और जो आपका प्यूरेन उसका नाइट्राजन और फिर्मेडिन फिरिमेडिन होगा तो यह가्या सूगर का रहता है और यह जो प्रीमेडिन उसका ये नाइट्रोजन फिरिमेडिन जो पर डारेक्शन किया ए वहां तो यहां पर आंसर आपन देखें तो A, B, C जो है वो तो correct है यहां पर आंसर हो जाएगा नेक्स्ट विच आपने पास में जो DNA होता है उसमें A, A की पीछ में होता है और जो C, A, G है उनकी पीछ में टिपल बोंड है तो टिपल बोंड को तोडने के लिए अपने को मेंटिंग पॉइंट हाई चाहिए होता है तो जिस DNA के अंदर ज्यादा C, G है इसमें मोड टिपल बोंड होते हैं उनका मेंटिंग पीज़ादा हो जाए तो जिस इतना ज्यादा हो गया उतना मेंटिंग जादा हो जाएगा तो इसलिए यहां पर अगर बात करेंब इसमें जी सी कंटेंट क्या है हाई है यहां पर आंसर हो जाएगा जो बिल्कुल बिल्कुल ठीक है जो ऑपने पास में इस तरिए उस में डायमेंटर 20 यहां पर दोनों कि चेन है उनके बीच का जो डायमेटर 20 यहां निक्तर होता है यहां पर यहां पर फॉर्ट वाला क्या हो जाएगा एसके हो जाएगा रोम हो जाएगा तो आंसर आपको जाएगा नेक्स्ट नमर 21 विच इस नोट ए यूजवल फंक्शन ओ आरने इन सेल मेसेंजर अडप्टर हैं इन ट्रांसलेशन जनेटिक मेटरियल तो यहां पर जो जनेटिक मेटरियल है बैसिकली वो डीने होता है बिल्गुल अपनी सेल के अंदर तो यहां पर आसर हो गया फॉर्ट ओ लाएगा आगे मैसेंजर आरने अमरने वहता है टेप्लेट विश्ट तो है यह बाद कर रहे हैं टी आरने की वाहल्पिन ट्रांसलेशन जो टीमया आरने जो है वह वह ए अलव बढ़ते हैं ट्रांसलेशन में और यह इंपोटेशन में आपने बताई इसल वो गिए तो यह अपने पास में बीफिट का मॉडल तो बीजिस की खुआ बीच करने आपको पधना है उन्हों में किस करने तरह बादनी ने इन खुआ है पर दो नहीं है तो आपको पढ़ना भी हो उन्होंने किस तरह से प्रूव किया थे प्रोटियेज आर नेस डियने जो इसलेट किये थे उनको भी सेप्रेट किया थो वहां पर भी थोड़ा इंपोर्डेंट है और वाली भी रखा है जब तीन का जो एक्सपेरिमेंट थे उससे लिए तब भी ट्रांस्फोर्मेशन रहा था रहा था यूज्ट इसका यूज किया था लेकिन प्रेक्साइब फाइफ ऑफ एक पौली नुकलियॉटाइब चैन ऑज ग्रूप इस प्रेंट इच्पान को स्पेंटों इस पर आपने को पता है कि जो पॉली है उसके 5 देस का मतलब होता है कि इस आप फिफ्थ कार्पनिकी ओपर फोस्पेट ग्रूप है और 3 देस का मतलब है और 5 एंड की बात की है तो फोस्पेट ग्रूप अटेश्ट नेक्स्ट दूरिंग हर्शे एंड चेस एक्सपरिमेंट वें वेक्टरिया बैट वर प्रोटीन देन रेडियोएक्टिव इस हर्शे तरह चेस परेक्षिन के दुरान जब जीवानों को विशानों जो रेडियो सक्रियता डिटेस्ट इन सेल्स डिटेस्ट इन सुपरनेटेंट बोथ इन सेल एंड सुपरनेट्र वोलिया है काफी अच्छी बात कर गया है वो अनकतर दो दो प्रोटीन है उसमें आधार बार ही नहीं के जैए खुए सकते हैं बृटेस्ट इन सेर्स पों किसकी बात कर रहा है ये कर रहा है जिसकी ये कर रहा है दुरू प्रोटी ऊड़म ओश्म को रहे हीure सोपीशी हई और वहां के व् परोटीन के वसक्षिक पे और आरने देट फाउंड इन बोथ 80S ribosome and 70S ribosome is 23S rRNA 5.8S rRNA 5S rRNA या all of these तो अपने को पता है कि जो 70S और 80S ribosome है इनमें जो common RNA होता है तो होता है अपना 5S rRNA बिल्कुल और ये structure जो पहले गुरुल दिया ही है सेल बाइले जिकिन क्यों में राइगोजों की structure बता भी चुके हैं बोरा बच्छों को याद भी होगी है जैसे मालो यह अपने काता है कि साब 70S है यह अपने पास में है 80S तो यह यहां पर होता है 30S 50S 30S में को पूरता था 16S rRNA और 70S में था अपने पास 23S rRNA 5S rRNA 80S में जो अपने पास में 40S था यहां पर था 18S rRNA यह अपने पास में था 60S rRNA इसमें था 28S 5S 5.8S rRNA ने सारे बता भी दिये हैं जैसा को इसके बोडिंग आप आराम से कर भी सकते हैं next column को सुमिरेदख किजिए यह पने पास पर अबने पास में एक 15स मैं पेंटोस अगर फेंटोस बेऊं सारा एन पन्स पर दोरुकार तो पह neurologism पर दोपने आप अपने जेसे अपद पर उन आगे बी की बात करें यहां पर ही हो गया पेंटो सुगर यहां पर इसके नाम पे अगर जाएं तो यह हो जाएगा फिर यूरी दिन बिल्कुल यूरेसिल है और यह नुक्लियोसाइड की फोर्म में है तो इसको अपन बोल सकते हैं आप दिन आगे डियूरेसि यूरी दिन बिल्कुलियोसाइड नाम देदे इसका यह हो गया और नोसिंब यहां पे अब यहां पर नहीं होता इंव दिल्काण माले विल्क यहां पर यहां पर घृच अल्टा पर ऐंड तो इसके आट जिर रहताएं अब लिए अपने से बताई वी यह एडियों की स्टुक्चर है बिल्कुल और वह वाला यूरेसिल दे रखा यह दो भी आप रहां लेज़ा विसलिए सारी इस वैसे अमने बता दिया को आप आराम से जाके इनको मैंस करते हैं हरी स्टुक्चर के उपर आपने नाम मेंसल कर द इदर है chemical compound इदर है इसके example nitrogen-based तो nitrogen-based यहां भी इडिनीन हो गिया ठीक है। उसके बाद में अपर मेंसल करते हैं तो Nucleoside यहां पर को मेंसल क्या सबते हैं? उसके बाद में है Nucleotide के पैचार के लाच्ट में आता है इसके 1-cacid किसमे है? नुकली केसिट अपने पास में कुलसाइए नेक्स्ट कुछन है मैं इस फॉलोइं कोलम कोलम फर्स्ट इदर है कोलम सेकेंड है टेलर एंड कलिक्स हट्से एंड चेस ग्रिफित जेकब एंड मोनोर्ड तो बिल्कुल अपर करते हैं इसको तब से पहले यहां पर दे रखा हैं लेक ओपरोम जो है सबसे तुने गाता जैक अपने एंड मोनोर्ड उसके बाद ने हैं तो जो डीने हैं इसके बार एंड किसने किया था हजची और चेस ने कर दा कि डीने क्या है आप इस बैर जैनेटिक मेडियर उसके बाद में ग्रीफिट घ्यांप है इस जान्सटार सब्सक्राइब कर देखना पड़ेगा इससे अपने बात करें डिये ने तो इनमें इससे रिलेटेड हो सकता है लेकि पहले आप एक्सपरिमेंट जो दे रखे हैं में प्रीफर जो करोगे वह पहले मैंचिल करोगे जिसमें एक्यूरेसी है अपना एक्यूरेसी है तो यह सिंपल है आप से रोजाएगा इसका नेक्स्ट कोशन 29 चूज दे करेक्ट स्टेटमेंट्स हैपलोईड कंटेंट ओफ डियने इस फोर पॉर पॉइंट सिक्स यह बैसिकली यहां पर एकोलाइका है यह मन का ही नहीं ए नायटोज यहां पर यहां पर यह बहु गलत है यह बहु गलत है यह बहु गलत है इस टेटमेंट के वल यह करेंट तो यहां पर जो ट्रांस्पोर्मेशन थेओरी है उसके बारे में जो एवरी प्रांस्पोर्मेशन थेओरी है मैं कलियोटने मैं कार्टने जो पाता है तो यह पता लगाया था कि वहां पर ट्रांस्पोर्मेशन को रोग देगा तो यहां कुछ बेसिक जो है उन्होंने स्टेप्स दे रखें कि किया क्या था बड़ा सिंपल है जैसे अपने थोड़ी देर पहले बोला कि अगर आपने यू अब्ली और जो स्टेंग है यहाँ आपको यह देखना पड़ेगा लाइव आर्स्टेंद डीके नेचर न पर धिकिली इने ज फाले धीकेर और यहां पर यहसेट यहां उन्रम स्ट्रेंग प्लस डीएने इसका यहां पर बड़ा रोल है और लाइब स्ट्रेंग लेनी है तो डीएने जो डीएने को क्या करवेगा डाइजस्ट करने तो आर जो हुए एस में करवर्ट नहीं होगी त्रांस्फरमेशन को रोग देगा तो इसके अधार कुनों में बताया था यहां पर लिखा है डीएने फ्रों एस चेंटर से कहने का मतलब ही है कि जो हीट किल एस बेक्ट्री है उसका डीएने जो है उजा रहे आपका सेप्ट्रांस्फरमेशन करने की लिए उन्हों को सेपरेट कर लिया और फिर यह डीएने जैम आरने जैम यह उनमें यूज किये पर बड़ा सिंपल है आंसर हो जाएगा आपका नेक्स्ट्र डाइग्राम शो एन इंपोर्टेंट कॉंसेप्ट इन जीन इंप्लिगेशन ओफ डियने फिल इन दे ब्लेंग्स एटूशी डियने टू एमार्ने तो अपने को पता है यह क्रिप्सरी श्यूज के बाद में हैं एमार्ने से प्रोटीन यह प्रोपोस्ट्र पाइग वाट्सट्रीग वाट्सन क्रीक वाला जो फ्रांसिस क्रीक जिसने यह सेंटे लोग माँ प्रपोस्ट्र गिया था और यह क्यों सब्सक्राइब आपका ट्रांसिप्सर बीजो है वह जाएगा आपका ट्रांसिलेशन और सी यह वाला आंसर जाएगा नेक्स्ट दबल है लिगल ऑफ डीने वस प्रपोस्ट बाइब वोट डाटा गिए प्रोड्यूस दिस मोडल बिल्कुल अभी जिए जो एक्स रे डिफ्रेक्शन डाटा है वो फ्रेंक्लिल वाला उसका उन्होंने यूस किया था दो जो विल्किन शो फ्रेंक्लिलिन उन्हो देटा ओटेंड किये था और उन डेटा हों पर जो है आपका वॉट्स जो क्रिक मोडल वो आधा रिता विल्किन किनों को नोबल प्रैस दिया था तो यहां पर आट्सर हो जाएगा एक्सरें डिफ्रेंशन कि नेक्स्ट कोशन नुबर 33 है मैंटिंग ओफ डियने एट एन इलिवेटेट टेपरेचर सेवंटी डिगरी इस प्राइमरली डू टू होता है ब्रेक्टाउन ओफ सेवंटी डिगरी सेदित आपमांग पर डियने की विकरती मुख की रूप से किसके करान होती है तो बिल्क भाम सुलों जाएगा फॉर्थ ओस्टन नेक्स्ट नैक्स्ट नाय्ट्रोजन बेस प्लस पैंटो सुगर फॉस्पेट रूप अभी सोज़ने मताए था यहां पे दिगरी और नायटरोजन बेस और यहां पे देज्च क्या होगा फॉस्पेट रूप इस तरिके से इन एक सि प्रोटीन का फॉर्मेशन एम्मेशन सी होता है फिर भी हैत्रोपोलीमर है इस अधियों इस इस तो बिएपोटेंट टाइप होले राइपोजाईम और न्यूकलिक एसीड विद्ध केटलाइटिक पावर विलकुल अपन कह सकते हैं यह अपने पास में आरेने होता है बैसे कली जो एक एंजैम की तरह बहाती कार्य करता है तो 23S आर आरने और 28S जो आर आरने है वो एंजैम की भातिकारी करते हैं इसलिए उन्हें भोलते हैं राइबो निकलिक अचिड एक्ट एज एज एंजैम तो सही होगा एक निकलिक एसिड सर्व एस जनेटिक मेटरियल तो बिल्कु है क्लेजन इस दे बॉस्ट अबने बॉटीन इन दो ओल ऑट बायोस्फियर रुबिश्को इस दे मोस्ट अबनेट प्रोटीन इन अनिमल वर्ड लो यह वो थो थे क्ली में होता है ठीक जाए निम्स में यह प्रेजेंट नहीं होता तो यहां पे रोंग स्टेंपेंट हो गय कि पिरिमेडिन बेस विच कंफर्ट एडिशनल स्टैबिलिटी टू डियने और आरेने इस पिरिमेडिन चार्ज जो डियने को आरेने से अत्रिक्त इस्टाय तो परदान करता है वह कौन सा है बताये भी अपने बिल्कुल सर्थोरी देर पले थाइमिन थाइमिन क्योंकि आरेन होता वहां पर यॉरेशन चे ज्यादा स्टेबल होगा बिल्कुल और जिसकी स्टेबिटी हाई है उसकी रेक्तिविटी अपने को बताएं इस्टोन अक्तामर के अंदर है एच तू ए एच तू बी एच तू एच तू एच फोर तो फोर ताइपस के एड़ इज कंसिस्ट त वेच तू तो यहां पर जो अक्तामर है उसमें फोर टाइपस के इस्टोन कोटिन है कोटन यह पर इस तूर कितने होगे एच यॉट कुछे तो फोर संख्याद उच है तो आठ होगे तो जो इसटोन है उख्टाबर अपन बात कराएं तो एच ताइपस की है जैसा सट ने ब पॉजिटिवली चार्ज्ट स्टोन उक्टावर टू पॉर्म का निप्लियोसोम का निर्मान होता तो बिल्कुल यहां डेता है जोड़ी से बताती है एक बात कही बच्चों के दिमाद में आती है कि सट इस तरीके से उक्टावर होता है तो यहां पर जो दियरे वो इस तरीके रखेंसे ने nesk question if the total amount of adenine and thymine in a double standard dna is 60% then the amount of guanine in this dna will be तो यहां पर जो कर सकते है एडिन यहां पर कितना है अडिन लुस थाईमन दे रखा है यहां पर कितने 60% है पुछ आ पर रिक्पने को यहां पर नहीं है तो एट यहां पर 60 परसेंट तो सीजी यहां पर क्या हो जाएगा 40 परसेंट ही हो जाएगा यहां चाहिए आप अपने जितने भी क्योंस लिए हैं पिर खाल से बच्छों को बताना चाहूंगा कि सारे अग्जाम औरिंटेट हैं नीट में इस तरह की क्योंस आता है बिल्कुल और आपको वहीं प्रक्टिस हमें करवानी है तक ही आप नीट के लिए प्रिपेर हो जाएं यहां पर कोई आपको डिटेल में नहीं जाना है और यह क्योंस जहां पर बच्छे ज़ली सिली मिस्टेक्स कर देते हैं अपने बच्छों ने देख लिया होगा रैपली केशन तक क्योंस लिए जनली स्टक्चर के आगे डियान स्टक्चर वोर्शन करिक मोडल चारगाफूर्ण हरसे चैसे एक्स परियोंडियों वह सारी किसन अपने से बाहर के आएगा नहीं आ गया पर क्योंकि यह सब क्या कर रहे हैं तो क्योंस आपके सामें लेका रहे है ताकि गुरुनीति से बाहर कोई को सना जाए बच्चा आराम से जो है क्योंकि नेक्स्ट के जलते हैं सर्फॉलोइंग स्ट्रक्चर दिनोट्स तू बेस पेर ओफ डियाने इन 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 इस स्ट्रक्चर नेम ऑफ ताइप अपने पास में डी दिरका है तो यहां पर कौन सा बॉंड हो गया एंगलाइकोसेटिक मॉड ठीक है उसके बाद में बी वाला उधर दिया है बी जो है यह अपने पास में हो गया दो निकलोटाइट्स के वीच में तो फोस्पो डाइस्टर बॉंड हो गया बिल्कुल लिग जो पर एक बोंड को पर रिखे रिखें सकता है और उपसर में जा ट्राव देखने पढ़ाइगे तो यहां पर एग हो गया भी हो गया सी की बात होगी सी आपने बात होगी सिंपल हो गया इसलिए दे रखा है ताकि यहां पर नहीं दे रहते हैं नीट में भी अपकी बार जो मैचिंग वाले क्योंस आए थे उन्में भी यह दिया रखा था कि एक मैचिंग वाले इसा हुआ इसे बात है कि अगर आपको किसी बच्चे को एक मैचिंग मिलेगी ना तो उसको बाके मैचिंग करें तो यहां पर वैसे भी एक बेस्पेर की बिच की डिस्टेंस को क्या करता जा रहा है जिसे मालवा यहां पर 80 है 80 के बाद में क्या आता है तो इनके बीच की डिस्टेंस यहां पर कितनी होती है 3.4 एंग स्टोन जो है बीच को डिस्टेंस होती है आप देख लोग किसके अकोरिंग दे रखी है तो यहां 3.4 एंग स्टोन पॉइंट्री और नैनोमिट्र एक ही बात है नेक्स्ट पुरिल्स पर्जेज नाइट्रोजन एट तो भी डाइगराम आया था महां पर डाइगराम में आप आपस देख ले ना 1379 पर नाइट्रोजन पर नाइट्रोजन पर यहां पर आंसर थर्डॉप्शन हो जाएगा नेक्स्ट यहां पर अग्डेंटिफाइग गरों स्टेट्मेंट अबाउट यह दिफाइन एस दिफाइन एस देन नंबर ओफ बेस पर प्रेजेंट इन बिल्कुल कह सब्सक्राइब भी डिने की लेंथ या तो क्लो टेलो नुकलिटाइट से या फिर बेस पर सिकर ग्रूप तो यहां पर लिखाएगे साब जो निकलर टाइड है उसमें नायट्रिजन वेस इस लिंक्ट तो वेस फोस्पेट गूप कि यहां पर स्टेट्मेंट क्या होगी आपना गलत हो जाएग नायट्रिजन बेस जो है वो सुगर से कनेक्ट है नाकि फोस्पेट से स्टेट्में इस केमिकली 5-methyl-uracyl बिलकुल गरेक्ट हो गया आइसर आजाता है थाइमिन को फ़न मिधाइलेट्ट विएसल भी बहुत है तो वी बहुत है तो आज़ा यहां के बादें मिधाइलेट्ट यूरेसल फांड इन तो आशर जाएगा डिये नावनेंट्स्ट् इस लिस्टेट बिलो इस नोट ए क्राइटेरिया पुर ए मोरिक्यूल तो एक एस जैनेटिक मैटेरियल जिने जन्रेट इस रप्लिकेशन ओके केमिकली एंड स्ट्रेक्टुरली स्ट्रोमा जाहिए मुटेट स्लोली तो फैसिलेट इवलूशन डैस्टो इट्सेल्फ इन एव तो वहां भी थोड़ी कल थोड़ा सा पॉर्सन दिया है थोरी दे रखे पुरा इक परेग्राफ जाए लिए उसमें प्रोपर्टी आपको याद रखने पड़ेंगी कि इसको जैनेटिक मैटेर का फंक्शन करना उसमें क्या-क्या प्रोपर्टीज होने चाहिए तो प्रोप गवारी तो नहीं होना चाहिए थर्वाइस व्याइब कामी नहीं आइगा है नेक्स्ट इन विच उप दे फॉलोइं प्रोइग गोमिनेशन स्टैंड इसम नहीं होनगे अदर वेट इसमें नेर्ट को याद बेगना आपको कि लार्ज कोई है समोल कोन है सबसें इसमोल नही तो पुछा क्या है इन्होंने असेंडिंग और कुछ है असेंडिंग का मितलब आपका हो गया बढ़ता हुआ करम हो गया तो बढ़ते उकरम में तो सबसेंड में क्या होना चाहिए सब खाल आणि अन्य न्य पासमें अन्य प्रिप्ट ऑफस्क होना चाहिए बिल्पूल तो यहां पर यह है यह अर्ए से छोटा हुता है और सिंगल स्ट्रींट में फिर एटीप जो है वह फो एडीप से लार्ज होती है यह तो अपने पास होगा दोनलो न्य गफ्लिक आशे थो इ तो यह क्यों सब्सक्राइब कर लिया है और अगली वाली में जो है अपने मोल्यूपिलर के बाकी की जो है क्यों सब्सक्राइब करें ठीक है okay all the best